राधे राधे टू ऑल, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज के इस FREE SESSION में Jaimini Astrology। बहुत कुछ जानने को मिलेगा आज आपको इस एस्ट्रोलॉजी के फील्ड में। चित्रा मैडम को महारत हासिल है, वो एक रेमेडी एक्सपर्ट हैं, अमेजिंग पर्सनैलिटी हैं, बहुत ही अच्छी टीचर हैं और वो आपको ऐसा सिखाती हैं जैसे कि मतलब आप उनको टीचर नहीं कह सकते, उनको एक ऐसे मेंटर कह सकते हैं जो आपकी लाइफ में ब्लेसिंग लाने के लिए अकेली ही काफी है। लगभग सत्रह सालों से एस्ट्रोलॉजी में प्रैक्टिस कर रही हैं, आज भी सीखती हैं, रिसर्च उनकी जारी है। वो एक बहुत ही अच्छे संस्थान में पहले डाइटिशियन भी थी, तो हेल्थ को लेकर भी बहुत ही अच्छा उनका नॉलेज है। इसके अलावा ऑकल्ट में बहुत कुछ जानती हैं, vastu, astrology, Bach flower, aroma, हर तरह की मतलब बहुत सारी ऐसी क्लासेस हैं जो वो यहाँ पर कंडक्ट करती हैं। लगभग दो ढाई साल से हमारे साथ एसोसिएट हैं और बहुत ही अमेजिंग पर्सनैलिटी हैं। उन, उनसे अब जब आप क्लास करेंगे तो आपको भी आनंद आ जाएगा। चलिए बात करते हैं आज के इस सेशन की। Jaimini Astrology क्यों चुना? बहुत सारे लोग कह रहे थे कि उसको लेके आइए। मैडम का भी दिल था कि लाल किताब कर ली हमने, हमने केपी कर ली, हमने ये कर ली, बीएनएन कर लिया, वैदिक कर ली, तो हम क्यों ना एक ये वाली स्ट्रीम भी हमारे स्टूडेंट्स के लिए लेके आए। तो हालांकि ये तो कोर्स बहुत बड़ा होता है, लेकिन मैडम ने बहुत इसको समय लगा के डिजाइन किया है और आप सबके लिए लाए हैं। उसका कोर्स कंटेंट क्या होगा वो भी हम आपको बताने वाले हैं। तो बहुत बहुत एक बार आप सभी का शुक्रिया, क्योंकि आप अपना कीमती समय निकाल कर आते हैं इस वेबिनार के अंदर। तो सबसे पहले आप सभी का, क्योंकि आपसे ही हम हैं, अगर आप नहीं होंगे तो हमारा जो एक मोटो है कि ऑकल्ट की जो डिफरेंट डिफरेंट साइंसेस हैं जो आज लुप्त हो गई हैं या हम दूसरी पीढ़ी को ट्रांसफर नहीं कर पाते हैं, वो आप तक लेके आना, ऑथेंटिकली लेके आना, ऐसे कोई हवा में तीर नहीं मारना। जो चीज ट्राइड है, टेस्टेड है, शास्त्रों से निकली हुई है, वही ज्यादातर आपके पास लेके आना और हर चीज का कुछ ना कुछ जो लॉजिक है, उसके पीछे की साइंस है, वो भी आपको बताना। तो चित्रा मैडम का बहुत बहुत स्वागत करते हैं। मैडम, चित्रा मैडम, मैं तो जितनी भी तारीफ करूंगा कमी है, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अपना इंट्रोडक्शन जरूर दीजिए। इससे पहले चित्रा मैडम अपना इंट्रोडक्शन दे, मैं स्टार साइन के बारे में एक कहना चाहता हूं कि Maniesh K Maurya सर जो हैं, उन्होंने एक कदम लिया था आज से ढाई तीन साल पहले। बहुत सारी कंसल्टेशन सर के पास आती थी, तो उन्होंने कहा कि मैं कितनी कंसल्टेशन दूंगा रोज, एक दो तीन चार पाँच दस, मुझे और इस साइंस को आगे बढ़ाना है, numerology को। वो एक Astro-Numerologist हैं, vastu कंसल्टेंट हैं और मेंटर, बहुत ही बेहतरीन मेंटर हैं। अगर आपने उन, उनकी एक दस दिन की फ्री क्लास है जिसमें आप vastushastra बन सकते हैं। अगर आपके पास उसका लिंक नहीं है तो हमारी यूट्यूब चैनल पे जाइए Maniesh K Maurya नाम से, और प्लेलिस्ट में जाने के बाद जो पहला पहला लिंक मिलेगा आप उसको क्लिक करेंगे तो 10 दिन की आपको फ्री ऑफ कॉस्ट vastu की सारी क्लासेस मिल जाएंगी। और मैं आपको ये गारंटी लिख के देता हूं, भले उसमें आपको सर्टिफिकेशन नहीं मिल रहा है, लेकिन वो 10 दिन की क्लास अगर आप लेंगे तो आप अपने घर का vastu कर सकते हैं, कहीं पर भी आपको सीखने की जरूरत नहीं है। डीप नॉलेज के लिए हमारी और भी प्रोफेशनल क्लासेस होती हैं, तो उनके लिए आपको हमारा स्वागत है। आप चैनल पे जाइए, चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर जरूर कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, क्योंकि हमारे यहाँ पर होने वाले वेबिनार या फिर ब्लेसिंग क्लासेस वहां पर लगती हैं जो आप सबके लिए ओपन होती हैं। लगभग 500 से ज्यादा वीडियोस ऑलरेडी वहां पर हैं, बहुत सारा कंटेंट वहां पर शेयर किया गया है, तो आपको वो बहुत बहुत आपको आनंद आएगा। तो उन्होंने जब ये प्लेटफॉर्म स्टार्ट किया तो उन्होंने कहा कि मैं numerology पढ़ाता हूँ, फिर बच्चे आए 100, 200, 500 पढ़ाए उन्होंने, बहुत बच्चे अभी भी पढ़ा रहे हैं, अभी भी उनकी एक क्लास चल रही है 1,26,000 वाली, उसमें भी सौ सवा सौ लोग हैं। लेकिन फिर उन्होंने देखा कि मैं एक ही साइंस सिखा रहा हूँ, लेकिन हमारे शास्त्रों में तो बहुत कुछ है, बहुत कुछ, कैसे डिलीवर करें। फिर पल्लवी मैडम्स को हमने एसोसिएट किया, चित्रा मैडम जी आई, मयूरा जी आई, अवनीश सर आए, सुरभि जी आई। आज हम लगभग 130 से भी ज्यादा क्लासेस ऑथेंटिकली विद सर्टिफिकेशन हम पढ़ाते हैं। किसी भी क्लास की रिकॉर्डिंग हमारे पास अवेलेबल रहती है। हमारे सारे सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म Maniesh K Maurya नाम से हैं। आप इंस्टा पे जाइए या फेसबुक पे जाइए, आपको सारी क्लासेस वहां मिल जाएंगी। और जिसका भी आपको रिकॉर्डिंग बाय करनी है आप हमसे बाय कर सकते हैं। चलिए, आपका ज़्यादा समय नहीं लेंगे। आप सभी लोगों को मैंने बता ही दिया है कि ये 3 दिन की पूरी श्रृंखला आपको अटेंड करनी है, बहुत सारे गिफ्ट आपको मिलने वाले हैं। चित्रा मैडम का स्वागत करते हैं और चित्रा मैडम एक बार आप राधे राधे करिए सबसे, फिर बात करते हैं।
Thank you Purushottam ji. Radhe
Radhe Radhe to all, बहुत बहुत स्वागत है आपका। जोर से बोलिए Radhe Radhe.
Radhe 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 Radhe.
Radhe Radhe
Radhe Radhe ma'am, Radhe Radhe ma'am.
Radhe Radhe Radhe.
Radhe
Please unmute yourself, आपका इंट्रोडक्शन जरूर देना मैडम प्लीज।
राधे राधे सभी को। और पुरुषोत्तम जी ने तो मेरा बहुत बड़ा इंट्रोडक्शन दे दिया है, लेकिन फिर भी आ, मैं अपने बारे में दो बात बता देती हूँ कि बहुत सारे लोग तो मुझे पुराने नजर आ रहे हैं और आज खासकर पुराने नजर आ रहे हैं। आज हमारे वेबिनार में हमारे परिवार के कुछ लोग जो घूमने गए थे वापस आ गए हैं, तो अभी कुछ नए भी हैं। तो मैं इतने से शब्द कहूंगी कि मैं पिछले सत्रह साल में ओकल साइंसेस से प्रैक्टिस कर रही हूँ, दो हज़ार बारह से रिसर्च में हूँ और मोर देन हंड्रेड मोडालिटीज का मैंने पढ़ाई किया है। और स्टडी जो है मेरा पैशन है, ना मैंने numerology छोड़ा, ना मैंने vastu छोड़ा, ना एस्ट्रोलॉजी छोड़ा, ना हीलिंग मोडालिटी छोड़ा, कुछ नहीं छोड़ा। जर्नी शुरू हुई थी हीलिंग मोडालिटी से और लाइफ जो है हेल्थ और एस्ट्रोलॉजी में घूमती गई। जैसे आप लोग सर्च करते हो ऐसे हम लोग भी सर्च करते थे, अब ये सीख ले तो सोल्यूशन मिल जाएगा, ये सीख ले तो सोल्यूशन मिल जाएगा। करते करते दो हज़ार बारह में गुरु मिले रिसर्च में गए और उसके बाद पीछे मुड़ के नहीं देखा, जब समझ में आई कि what is actually the core sciences of astrology. तो उसी में नई नई चीजें सीखते हैं, बहुत रिसर्च करते हैं और फिल्टर करके जो भी कुछ मिलता है गुरुओं की कृपा से कोशिश करते हैं कि आप लोगों को दे। तो आप लोग को बहुत बहुत स्वागत है। हम अपने क्लास की आज के वेबिनार की शुरुआत करते हैं गणेश जी को याद करते हुए कि गणेश जी हमें अपनी ब्लेसिंग्स दें। ओम गणेशाय नमः, ओम गणेशाय नमः, ओम गणेशाय नमः। मैं माँ सरस्वती का आह्वान करती हूँ कि मैं जो भी ज्ञान दूँ उसमें उनका ही मेरी जीवा में विराजमान रहे। ओम सरस्वती नमः, ओम सरस्वती नमः, ओम सरस्वती नमः। मैं मेरे गुरुओं को प्रणाम करती हूँ और आप सबको भी राधे राधे। तो सब लोग तैयार हो क्वेश्चन का आंसर देने में? किसको चाहिए गिफ्ट? देखो चाहे कितना भी होता है ना, जो गिफ्ट का मजा होता है ना वो अलग ही होता है, है ना? तो कौन बताएगा Jaimini astrology क्या होती है?
मैडम आपने ये क्वेश्चन पूछा है Jaimini Astrology क्या होती है?
हम्म।
चलो किनको गिफ्ट दिया जाए। केवल तीन लोगों ने हैंड रेज किया है, जिनमें से एक का कैमरा ऑफ है, तो हम इन दोनों से ही पूछ लेते हैं। तो दोनों को जिनका सही आंसर हो उनको हम गिफ्ट उनके घर तक पहुंचा देंगे। राजेश शर्मा जी से सबसे पहले हम पूछेंगे। राधे राधे सर, बहुत बहुत स्वागत।
राधे राधे सर। ये सर ये ऋषि जैमिनी द्वारा प्रतिपादित है और इसमें राहु केतु को बहुत ज्यादा महत्व नहीं दिया जाता, सात ग्रहों पे आधारित होती है ज्यादातर ही। बस मेरे को इतना ही पता है सर।
हम्म।
ठीक है सर, आप बने रहिए, आप अपने आप को अनम्यूट ही रखें। मधु जैन जी आप बताइए।
राधे राधे सर।
राधे राधे।
सर ये एस्ट्रोलॉजी से जुड़ी हुई थी। एस्ट्रोलॉजी होते हैं ना, ये न- नौ ग्रह होते हैं एस्ट्रोलॉजी के, उसमें स्टोन कौन सा पहना जाता है उसके हिसाब से ना Jaimini astrology बनाया गया है मैम ने।
हाँ जी। चलो देखिए, नौ ग्रहों पे तो सारी की सारी एस्ट्रोलॉजी होती है, ऐसी बात नहीं है, लेकिन आई थिंक राजेश जी ने कहीं काफी हद तक।
<laughs> एक और, एक और कैमरा ऑन है पूजा जी का, उनसे भी पूछ लेते हैं।
चलो ठीक है, मधु जी से पूछ लेते हैं।
आ, उसके बाद किसी से नहीं पूछेंगे, तुम लोग नेट पे सर्च मार लोगे।
हाँ जी।
हाँ जल्दी से।
जी
नम, हाँ नमस्कार जी।
जी पूछिए।
नमस्कार मैम।
अ, अ, Jaimini astrology ऋषि जैमिनी द्वारा ही अ, प्रतिपादित किया है, ऐसा ठीक है। और इसमें सात ग्रहों को दिया जाता है, ये भी ठीक है। इसमें जिसकी डिग्री सबसे ज्यादा होती है जिस ग्रह की, वो आत्मकारक ग्रह माना जाता है। उसके बाद अ, ये मतलब अमात्य कारक, फिर थर्ड में नाम भूल गई, फिर दारा कारक, फिर उसके बाद तो
बहुत बढ़िया, लेकिन आ, इनाम जाना चाहिए वैसे राजेश शर्मा जी को, क्योंकि उन्होंने एकदम तुरंत आंसर दिया।
मैडम तीनों में से किनका सही आंसर है?
और
नहीं, पर पूजा जी का राइट है कि नहीं है?
नहीं, मतलब उससे आगे नहीं गया ना, क्योंकि उसी को शब्द जोड़ा।
दोनों को ही हम देते हैं, हालांकि मधु जैन जी का आंसर सही नहीं है मेरे हिसाब से तो, राइट?
ये शुक्र है ये आंसर नहीं मिला कि Jaimini astrology होती जो चित्रा मैडम पढ़ा रही है, शुक्र है ये answer.
<laughs> तो पूजा जी आपको भी और राजेश शर्मा जी आपको भी एक एक पेंडेंट हम देंगे।
Thank you, thank you.
आप केवल चूज करेंगे कि आपको एमेथिस्ट चाहिए, रोज क्वार्ट्ज चाहिए या फिर ग्रीन एवेंचुरिन चाहिए।
thank you,
डिजाइन्स मैं आपको भेज दूंगा, उसमें से जो भी आपको डिजाइन पसंद हो उसको सर्कल करके मुझे भेज दीजिए।
Okay sir.
मेरा नंबर है seven double six triple five nine five double six. आप उस नंबर को पे WhatsApp करेंगे सुबह ग्यारह बजे अपनी एड्रेस को, और तीनों में से आप जिसको जो भी चाहिए वो मुझे बताएंगे, मैं आपको उसमें पेंडेंट के डिजाइन भेजूंगा। जो भी आपको अच्छा लगे वो फोर हंड्रेड प्लस वर्थ का है, वो आपको एब्सोल्युटली ब्लेसिंग आएगा। शिपिंग चार्ज एक आपके प्लेस का जो भी होगा मैं बताऊंगा, वो आपको पे, पे करना।
Okay sir, okay.
ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। और ऐसा नहीं है कि अभी ये दो ही इनाम है, अभी एक बीच में भी पूछेंगे और एक लास्ट में जाते जाते भी दो लोगों को हम इनाम देंगे।
thank you.
चलिए madam please.
Thank you, thank you all. देखो अब ये सोचो कि ये सब्जेक्ट में हैंड भी रेज नहीं हुए, किसी को यही नहीं पता कि Jaimini astrology होती क्या है।
हम्म
तो हमें इसका मतलब एक ऐसा सब्जेक्ट पता ही नहीं जो कि अपने आप में एक मिरेकल है। इसीलिए मैंने ये क्वेश्चन पूछा था और आज आप लोगों को मैं बताऊंगी क्या है और क्या इसमें फर्क है। और आज के दिन पे मैं आपको इतना कैलकुलेट करना बता दूंगी कि आप अपने सारे प्लेनेट कैलकुलेट कर लें। ठीक है, एस्ट्रोलॉजी सब सीखना चाहते हैं, लेकिन इस क्यों नहीं सीख पाते? तो मुश्किल लगती है ना, सबको मुश्किल लगती है, इसलिए नहीं सीख पाते, सालों लग जाते हैं, फिर भी रिप्रेडिक्शन नहीं हो पाती। लेकिन जेमिनाई से कितनी आप आसानी से कर सकते हो, क्या चीज है ये, और बहुत यूनिक है। इस पे लोगों ने रिसर्च नहीं किया, इसकी क्लासेस काफी कम होती हैं, क्योंकि बहुत सारे लोग तो आ, कहते हैं ना आसान चीजों में जाना ही नहीं चाहते। तो बहुत फिल्टर्ड कोर्स है और बहुत अच्छा कोर्स है, बहुत यूनिक इसके कॉन्सेप्ट है, जो खुद जामिनी, ऋषि जामिनी द्वारा जैमिनी सूत्राज में लिखे हुए हैं। तो उसी की हम बात करेंगे। तो सभी का फिर से बहुत बहुत स्वागत है। Star shine thank you, Purushottam ji thank you, और आप सबका भी थैंक यू। बड़े ध्यान से समझेंगे और मुझे बड़ा अच्छा लगेगा, क्योंकि एक ही मन में रहता है कि बस आ, वो ज्ञान आप तक पहुंचे। तो थोड़ा कैमरा ऑन करोगे मुझे मजा आएगा, आपको मजा आएगा। मैं आपको आज ये बता दूंगी कि आप उसे कर पाए, लेकिन एक चीज समझनी बहुत जरूरी होती है, ठीक है। तो क्या है ये Jaimini astrology, अभी आप हम लोगों में से बहुत लोग, आप लोगों में से बहुत लोगों के लिए बहुत न्यू कॉन्सेप्ट है, तो आज हम बात करेंगे। ये बात बिल्कुल ठीक है कि ऋषि जैमिनी द्वारा लिखी गई, लेकिन इसका उत्पादन कहाँ से हुआ? जितनी भी हमारी साइंसेज हैं वो हैं तो सब वैदिक एस्ट्रोलॉजी के पार्ट्स ना, लेकिन उसी के पार्ट्स में से अलग अलग, जैसे केपी है उसका अलग सिस्टम है, भृगनंदी नाड़ी है उसका अलग सिस्टम है, रेड बुक है उसका अलग सिस्टम है। ऐसे ही जैमिनी, ऋषि जैमिनी द्वारा लिखी गई, जिसको जैमिनी भी बोलते हैं, जेमिनाई भी बोलते हैं, क्योंकि देखो जितनी भी एस्ट्रोलॉजी लिखी गई है उनका सबका जो लैंग्वेज है संस्कृत है, है ना। जैसे हम हिंदी में बोलते हैं कारक, लेकिन इंग्लिश में हम क्या बोलते हैं कारका, लेकिन उनका प्रोनाउंसिएशन जो होता है थोड़ा सा होता है, लेकिन क्योंकि इन शब्दों को हम इंग्लिश में ट्रांसलेट ना करके इंग्लिश में बोलते हैं तो थोड़ा सा फर्क पड़ जाता है। तो ये महर्षि जैमिनी जी की देन है, जिन्होंने सोचा, उन्होंने कारक, चर कारक तत्वों को लेकर रिसर्च किया और इसे बहुत सिंपल यूनिक वे में कम समय में पूर्ण तरह प्रभावित हो और रिसर्च करके हमें इसे एक सूत्रों के रूप में दिया। और इसकी एप्लीकेशन इतनी आसान है, सिंपल है कि आप होरोस्कोप देख के पांच मिनट में किसी के भी प्लैनेट्स को प्रिडिक्ट कर पाते हो कि ये क्या कहता है होरोस्कोप, इसकी लाइफ में इसके प्लैनेट कैसे रिवॉल्व करेंगे। तो ये कारक, चर कारक तत्वों पर आधारित एक साइंस है। जैसे कि केपी में नक्षत्र को लिया जाता है, नक्षत्र पर प्रिडिक्टिव होती है। मतलब हम एक ज्योतिष पढ़ते हैं, ठीक है, सारा प्लैनेट्स है, नौ ग्रह हैं। जब पूरे ग्रह, नक्षत्र, राशि, उसके अलग अलग जो होते हैं आपके नमांश चार्ट, डिविजनल चार्ट्स, बहुत बड़ी, मतलब जिसकी गहराई को ना नापा जाए, जो एक साइक्लोपीडिया की तरह है, वो है हमारी पराशर ज्योतिष। लेकिन अब ज्योतिष जो होती है चार चीजों पे बात करती है, एक नैसर्गिक कारक यानी कि प्लैनेट्स, दूसरे जो होते हैं वो होते हैं आपकी हाउसेस, तीसरे को क्या होते हैं नक्षत्र होते हैं, और चौथा राशि होती है। तो <clears throat> हमारी जो केपी होती है वो सारी नक्षत्र पे होती है, हमारी जो भृंगनंदी नाड़ी होती है वो कारक पे होती है। कौन से कारक पे होती है? नैसर्गिक कारक। जैसे सन फादर बताता है, चंद्रमा मदर बताती है, वो नैसर्गिक कारक पे है। और जो हमारी अब जैसे रेड बुक है उसके अलग कॉन्सेप्ट है, वहां ना राशि है ना नक्षत्र है, है ना, वहां पर प्लेनेट में उनकी प्लेसमेंट मैटर करती है। अब चौथी जब आती है, ये अपनी तरह की, इसमें चर कारकों को लिया गया। चर कारक क्या होते हैं वो मैं आपको बताऊंगी। तो चर कारक इसके अलग है, कारक वहां भी थे, कारक यहाँ भी है। तो जैमिनी जी ने एक नई रिसर्च, वो पराशर जी के ही स्टूडेंट थे, लेकिन उनको लगा इतना लंबा, तो उन्होंने अपनी रिसर्च, कहते हैं ना एक स्टूडेंट बड़ा हमेशा टीचर से आगे जाता है, है ना, स्टूडेंट कभी भी टीचर से पीछे नहीं रहता। अब जो गुरु होता है ना तो हमेशा गुड़ ही रहता है, और टीचर जो स्टूडेंट होते हैं ना तो हमेशा चीनी बन जाते हैं। आप लोग को जो मैं पढ़ाऊंगी मैं फिल्टर करके देती हूँ आपको, आप उसमें और अपनी रिसर्च करके या अपना कुछ और एड ऑन करके दे देते हो, तो आपका और भी ज्यादा हो जाता है। ऐसा ही होता है ना। तो यहाँ पर क्या होता है, चर कारक होते हैं, ठीक है। यहाँ पर हम वहां पर क्या देखते थे हम, ग्रह, ग्रह की दृष्टि। यहाँ पे क्या होता है, चर कारक होते हैं। यहाँ पर ग्रह की दृष्टि नहीं होती, यहाँ पर राशि की दृष्टि होती है। यहाँ पर चर दशा होती है और यहाँ पर राशियों की दशा चलती है। किसी और एस्ट्रोलॉजी की ब्रांच में राशि की दशा नहीं चलती। It is the unique, unique है ये, जहां पर आपको पता चलता है कि भाई मेरी तुला राशि की चल रही है या मेरी टॉरस की चल रही है। वहां हम क्या देखते थे कि वीनस की चल रही है। तो ये बहुत यूनिक है, कैसे देखते हैं वो हम करेंगे। यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट लगन का यूज होता है, एक आरूढ़ लगन का यूज होता है। आप जो देख रहे हो क्या वो पर्सनैलिटी हो या उससे अलग है। तो उन्होंने उस सूत्रा के रूप में हमें दिए, जिसे हम बोलते जैमिनी सूत्रास और जैमिनी, Jaimini astrology. अब हम उस पर बात करेंगे और <clears throat> बहुत, इसको, इसके ऊपर बहुत कम काम हुआ था पहले, लेकिन इस साल होगा। और जिन लोगों का भी फोर्थ हाउस में केतु बैठा है वो सब लाइफ में अपने Jaimini astrology जरूर सीखेंगे कभी ना कभी, ठीक है। जिन लोगों को सीखना है, प्रिडिक्ट करना है और बहुत आसान तरीके से समझने, हम जितनी भी अब तीन कोर्सेज लेके आ रहे हैं वो सारे के सारे अपने आप में कंप्लीट है। तो उसी में से ये एक यूनिक वे है और बहुत सिंपल है। तो आज अब मैं बताऊंगी कि यहाँ पर हम चर कारक देखते कैसे हैं, चर कारक होते कैसे हैं। और यहाँ पर हम उसको देखने के लिए, जैसे कोई भी एक हॉरोस्कोप होता है, कोई भी एक हॉरोस्कोप है, तो यहाँ पर चर कारक देखते हैं, मतलब अभी मैं वो बताऊंगी आपको, आज ही आप देख लोगे। दूसरा एस्पेक्ट, मतलब जो इसके डिफरेंट फंडाज है, तो राशियां देखते हैं, एक दूसरे पर राशियां देखती है, प्लैनेट नहीं देखता, राशि देखती है। तीन टाइप की राशि होती है ना हमारी, मूवेबल, फिक्स एंड डुअल, उनकी उनकी दृष्टि होती है। तीसरा, यहाँ पर जो दशाएं होती है वो चर दशाएं होती है, वो सबकी अलग अलग है, मतलब किसी की कोई होगी, किसी कोई होगी, कैसे कैलकुलेट करेंगे वो हम आपको वैसे भी सिखाएंगे ताकि आपको समझ में आएगा। और उसके बाद यहाँ के राजयोगास, वो बहुत अलग है। आज कुछ राजयोगा तो आप वैसे भी समझ जाओगे आज जब आप मेरे साथ सीखोगे तो। और पर्टिकुलरली इवेंट आपका किस साल में किस आर्स में होगा। जैसे अभी किसी का तुला लगन है, अब तुला उसकी जब हम दशाएं देखते हैं तो हम एक कॉन्सेप्ट होता है सव्य सव्य, उससे डिसाइड करते हैं। तो मान लो कि आपका जो सेवन नंबर है अब सव्य है और लगन आपका सेवन नंबर का आता है, तो पहला सव्य के हिसाब से ही चलेगा। तो आपकी सात साल की दशा चलती है और उसमें भी आपको सात अंतरदशा चलती है डिवाइड बाय बारह, यानी सात महीनों की। अब किसी ने पूछा मेरी शादी कब होगी, तो जिस टाइम उसके सात नंबर की राशि, ये तुला राशि या जो मैं अभी आपको प्लेनेट बताऊंगी दाता कारक उस पे या सेवंथ हाउस पे होगा, जिस मंथ में, उस मंथ में उसकी शादी हो जाएगी, उस सात महीने में होगी ही होगी। तो इतनी यूनिक ये एक टेक्निक है। तो हम इसमें सबसे पहले आज ये सीखेंगे कि हम आ, इसका सिलेबस है, हम आपको डिस्कस करेंगे, लेकिन आज आप कुछ सीखो भी कि हम देखते कैसे हैं, कैसे आप उसको प्रिडिक्ट कर सकते हो। तो जो भी कोई आपको होरोस्कोप आता है, आपने होरोस्कोप खोला, सबको पता है कि आप अपना एक होरोस्कोप डालोगे, होरोस्कोप खुलेगा। मैं आपको एग्जाम्पल के लिए डालती हूँ। जैसे मान लो आपके पास ये एग्जाम्पल है, किसी का एक डेट ऑफ बर्थ है, सबको नजर आ रहा है ये? मेरे को सामने पूजा जी नजर आ रही है। पूजा आपको नजर आ रहा है? पूजा जी आप मुझे थंब दिखा दो एक बार। आ रहा है नजर सबको? ठीक है, ये आपको सबको एक लगन नजर आ रहा है, ठीक है। अब इसमें चर कारक कैसे देखते हैं? जो Jaimini Astrology है वो चर कारक पे चलती है। सेवन कारक होते हैं, आप पहले उन्हें नोट करोगे, फिर मैं आपको उनको बताऊंगी। इसमें राहु केतु को नहीं लिया गया। राहु केतु को कहाँ लेते हैं मैं वो भी आपको एडवांस कॉन्सेप्ट कोर्स में कराऊंगी। हमने जो जैमिनी का कोर्स, जेमिनाई का कोर्स हमने डिजाइन किया है, हमने ये नहीं करा कि साथ यहाँ पर आके खत्म हो गया। अब वो तो सबको पता चल जाएगा ना कि मेरा कौन सा प्लेनेट है, लेकिन वो यूज कैसे होता है, मेन तो वही है ना, यूज कैसे होगा, उसकी दशाएं कैसी होंगी। हमारा ये जो कोर्स है पूरा हमारा बेसिक टू एडवांस है, ठीक है। तो इसके अंदर होते हैं सात कारक। इसके अंदर जो है हम आ, उनको नहीं लेते। किसको नहीं लेते? राहु और केतु को नहीं लेते। हम सात प्लैनेट्स को लेते हैं, जो प्लेनेट आपका डिग्री में सबसे ज्यादा होता है। अब कोई भी आप होरोस्कोप देखोगे तो वहां पर आपको उस प्लेनेट की डिग्री नजर आ जाएगी। अब हम डिग्री कैसे देखेंगे? हम डिग्री यहाँ पर सारी प्लेनेट की डिग्री लिखी होती है, ठीक है। अब देखो यहाँ पर आप अगर देख देखोगे, मेरे पास एक होरोस्कोप का सैंपल है, तो ये आप यहाँ पर देख रहे हो। लगन की डिग्री हमें नहीं देखनी, हमें कुछ मतलब नहीं है। मैंने आपको राहु की डिग्री भी नहीं बोला है, नहीं लेनी।
हमने ना ही केतु की डिग्री देखनी है, हमारे पास कौन से प्लेनेट आएंगे, हमें इसमें ये देखना है कि हमारा सबसे ज्यादा किसकी डिग्री आ रही है। तो आपके पास यहाँ पर अगर मैं देखती हूँ तो इसको और भी सिंपल करने के लिए हम और आगे चले जाते हैं, इसी का नेक्स्ट चार्ट भी ले लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर आप देखो, यहाँ पर से आपको मिल गया सन की डिग्री कितनी है 21, मून की डिग्री कितनी है 21, मार्स की डिग्री कितनी है 18, मरकरी की डिग्री कितनी है 6, जुपिटर की डिग्री कितनी है 9, वीनस की डिग्री कितनी है 14, सैटर्न की डिग्री कितनी है 18, और राहु केतु हमें लेना है। तो कौन सा हाईएस्ट प्लैनेट लगता है इसके अंदर, कौन बताएगा मुझे? हाईएस्ट डिग्री का प्लैनेट कौन सा है?
मैम मून।
मून और तो अच्छा, आप खुद ही बता दिया। अच्छा मून आए, चलो कैसे मून है?
मैम क्योंकि ट्वेंटी वन पॉइंट इसका ट्वेंटी वन फोर्टी वन और फोर्टी सेवन है मैम डिग्री।
देखो, देखो जिस दो प्लेनेट की आपको यहाँ से डिग्री इक्वल हो तो आप आगे वाला सेक्टर देखोगे, तो जैसे यहाँ पर 41 आया तो हमारी मून की डिग्री 41 है। तो जो पहला प्लेनेट है इनका सबसे ज्यादा डिग्री का है, इसको हम बोलेंगे आत्मकारक। अभी आप उसके आगे लिखो फिर मैं आपको बताती हूँ आत्मकारक प्लेनेट क्या होता है। आत्मकारक प्लेनेट आपकी लाइफ का ड्राइवर है, मतलब आपकी लाइफ में प-, आपकी हेल्थ, आपकी पर्सनैलिटी, आपकी हर चीज आत्मकारक प्लेनेट से जीवन भर गवर्न करेगी। अगर आपको अपनी, कई लोग आपने देखे होंगे कि जैसे वो आके खड़े हो जाए, अगर किसी का आत्मकारक प्लेनेट सूर्य है, ठीक है, किसी का आत्मकारक प्लेनेट सूर्य है, वो पर्सन कुछ भी नहीं करेगा, जहां जाके खड़ा हो जाएगा ना वहीं पर बल मिल जाएगा, क्योंकि सूर्य क्या है? राजा। एक आत्मा का, आत्मकारक का मतलब होता है आत्मा, आत्मकारक का मतलब होता है सेल्फ, आत्मकारक का मतलब होता है पर्सनालिटी, आत्मकारक का मतलब होता है planet of your horoscope in your life. तो अब आपकी जो राशि है उससे भी ज्यादा वो पर्सनालिटी आपके पास आती है जो आपका आत्मकारक प्लेनेट है। आप लोग अपने होरोस्कोप में चेक कर सकते हो कि आपका सबसे बड़ा प्लेनेट, सबसे हाईएस्ट डिग्री का जो प्लेनेट है, दैट इज कॉल्ड आत्मकारक। और आत्मकारक प्लेनेट आपकी, अगर ये अभी मैं आपको इसके बारे में बताऊंगी कि आत्मकारक प्लेनेट जो होता है आपकी सारी चीजों को गवर्न करता है, तो इसको आप लिखोगे शॉर्ट, उसमें लिख सकते हो आत्मकारक, ठीक है। और Jaimini Astrology में आप किसी भी एस्ट्रोलॉजी में करते हो, लगन को तो बहुत पार्ट दिया ही जाता है, Jaimini Astrology में आत्मकारक प्लेनेट को बहुत महत्वपूर्ण समझा जाता है, इसको राजयोग में भी बहुत महत्वपूर्ण समझा जाता है। तो जो हाईएस्ट डिग्री का प्लेनेट है हमारे होरोस्कोप में, वो क्या कहलाएगा? आत्मकारक। अभी हम आत्मकारक के अलग-अलग उसकी भी बात करेंगे, लेकिन अभी मैं आपको इसके बारे में बताती हूँ, ठीक है। अब देखो दूसरे नंबर पे, क्योंकि ये दोनों इक्वली थे, दूसरे नंबर पे जो उससे कम डिग्री का प्लेनेट आता है, यहाँ पर आपको कोई नक्षत्र नहीं देखने, कोई वो नहीं देखना, कुछ नहीं देखना, सिर्फ प्लेनेट देखने हैं। अब इससे कम डिग्री का जो प्लेनेट आता है वो आता है, उसको हम बोलते हैं आमत्य कारक। आमत्य कारक, आमत्य कारक मतलब जो प्लेनेट आपका धन देने का काम करता है, सेकंड नंबर के प्लेनेट को हम बोलते हैं आमत्य कारक, ठीक है। आमत्य कारक क्या करता है? आमत्य कारक हमारी लाइफ के अंदर सेकंड हाईएस्ट, फर्स्ट के बाद जिसकी डिग्री आती है वो होता है हमारे अमत्य कारक। जितना भी, और इससे हम बाद में हम बात करेंगे कि इसके साथ साथ हम इस अपने जीवन में अपना क्या कैरियर बना सकते हैं, हमारे पास वेल्थ कैसे आएगा, हमारे पास पैसा कैसे आएगा, हम क्या क्या कर सकते हैं, हमारे पास हमारी फैमिली जो हमारा कुटुंब है वो कैसा रहेगा, हमारी भाषा कैसी रहेगी, हमारा खाना पीना कैसा रहेगा, हम किस तरह की भाषा का प्रयोग करेंगे, क्या हमारा अमत्य कारक सूर्य है तो क्या हम सूर्य से रिलेटेड अपना कैरियर बना सकते हैं, क्या हमारा अमत्य कारक हम ऐसी जगह पे जा सकते हैं जहां पर हमारे सूर्य से रिलेटेड हम अपनी चीजों को फॉलो कर सकते हैं। अगर सूर्य आपका अमत्य कारक है तो आप सूर्य से रिलेटेड बहुत सारे काम कर सकते हो, आप ज्वेलरी से रिलेटेड कर सकते हो, बहुत सारे काम कर सकते हो। और सेकंड अमत्य कारक क्या है? अमत्य कारक इज वेरी इंपॉर्टेंट अगर किसी की भी होरोस्कोप में, अब इसमें सेकंड राशि पे हमारा जो अमत्य कारक आया, अमत्य कारक आया, वो आया हमारा सूर्य, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर ये मून लिखना हम भूल गए हैं, मतलब जिसने लिखा उसने लिखा नहीं है, तो यहाँ पर उसको हम लिखेंगे, आत्मकारक को लिखेंगे ए के, पहले आप सेवन सारे के सारे समझ लो, और सन दूसरे नंबर पे आया, ये है हमारा अमत्य कारक। अगर आप अपनी होरोस्कोप में भी, किसी की होरोस्कोप में भी अगर ये दोनों कहीं भी बैठे देख लो, जो आपके प्लेनेट निकल के आ रहे हैं, कौन से? आत्मकारक एंड अमत्य कारक, यानी कि ए के और एम के, आप अपने आप से पैसा कमा लोगे।
ठीक है, वो हम बाद में बात करेंगे कि हम जब और जगह की बात करेंगे कहाँ पर इसके वहां राजयोग बनेंगे, कहाँ पर इसका क्या बनेगा। और इस, इस साइंस में इतनी ब्यूटीफुल बात है कि आपकी लाइफ में तो ये काम करेंगे ही करेंगे, लेकिन आपकी जब महादशाएं आएंगी उस पीरियड में भी इनका क्या इंडिविजुअल और रोल रहेगा। तो अमत्य कारक इज वेरी इंपॉर्टेंट। अमत्य कारक और आत्मकारक अगर इकट्ठा होता है तो एक तरह का राजयोग बनता है। और अगर ये गलती से किसी ऐसी जगह पे बैठ जाए, अपनी उच्च की राशि में बैठ जाए, चौथे घर में बैठ जाए, पांचवें घर में बैठ जाए, तो ये बंदे को माला माल कर देते हैं। ठीक है, उसके बाद दूसरे के बाद जो उसके तीसरी डिग्री आती है, जो दो के बाद तीसरी डिग्री आती है, अगर मैं यहाँ देखती हूँ तो तीसरी डिग्री किसकी आती है, यहाँ पर तीसरी डिग्री देखो, कोइंसिडेंटली इस होरोस्कोप में कुछ कुछ प्लेनेट की डिग्री बहुत आसपास है। ठीक है, तो अब यहाँ पर अगर आप देखते हो तो शनि की 18 डिग्री 32 है, और अगर आप यहाँ पर मार्स का देखते हो तो 18 डिग्री 17 है। तो कौन सा ज्यादा हुआ? शनि का ज्यादा हुआ। तो हमारा जो तीसरा बनता है जिसको हम बोलते हैं भातृकारक, भातृकारक प्लैनेट। भातृकारक क्या करता है? भातृकारक से हम क्या देखते हैं? तीसरे नंबर पे कौन सा आया हमारा? भातृकारक, नहीं शनि आएगा ना, मात, हाँ शनि आएगा। तो ये भातृकारक, भातृकारक से हम देखते हैं हमारे सेल्फ एफर्ट्स। भातृकारक प्लेनेट से देखते हैं हमारे भाइयों के साथ संबंध कैसा रहेगा। भातृकारक प्लेनेट से हम देखते हैं कि हम कितने सेल्फ एफर्ट्स करेंगे। भातृकारक प्लेनेट से हम देखते हैं कि अगर हम क्या शॉर्ट ट्रेवलिंग करके अपना किस चीज में अपना वर्क कर सकते हैं, हमारा किस तरह के हमारे नेबर्स के साथ रिलेशन रहेंगे, वो कहाँ से देखेंगे सब हम भातृकारक से। मेरे भाई बहन कैसे रहेंगे वो सब कहाँ से देखेंगे हम भातृकारक से। और भातृकारक अगर आपका शनि है तो कहीं ना कहीं जब आप अपने एफर्ट्स करोगे तो आपको शुरू में परेशानियां आती हैं, लेकिन बाद में वही चीज आपको बहुत सक्सेस देगी। मान लो आपका भातृकारक बुध है, आपके काम बहुत जल्दी हो जाएंगे। मान लो आपके भातृकारक जो है सूर्य है, तो आप कहीं ना कहीं ऐसी जगहों पे, ऐसे उस पे आपके कोई ना कोई भाई बहन या आपके एफर्ट्स ऐसे होंगे, आपके एफर्ट्स में कोई कमी नहीं आएगी, आपके एफर्ट्स ऐसे होंगे कि जैसे सूर्य टाइम पे निकल जाता है, आप उस तरह से करके अपने चीजों को फटाफट से फटाफट से पूरा करोगे। लेकिन भातृकारक को हमें थोड़ा सा जागृत करना पड़ता है। जब ये एफर्ट, इससे अगर हमें अपने रिजल्ट्स लेने हैं तो हमें इसे थोड़ा सा यूज करना पड़ेगा। अगर हम इसे यूज नहीं करेंगे तो हमें वो एफर्ट्स नहीं मिलेंगे जो कि हमें चाहिए।
ठीक है, चौथा कौन सा आता है हमारा? मातृ कारक। ठीक है, मातृ कारक। तो यहाँ पर चौथे पे हमने कौन सा देखा था? मंगल, अठारह अठारह सेवनटीन एटीन सेवनटीन। तो अब मातृ कारक क्या है? मातृ कारक is very important, very very important, क्योंकि ये क्या देता है? मातृ कारक प्लेनेट आपको देता है बहुत सारे सुख। आपको घर का सुख देगा, आपको फैमिली का सुख देगा, आपको मन से सुख देगा, आपको प्रॉपर्टी देगा, आपका जो बेसिक एजुकेशन है उसमें आपको क्या मिलेगा वो देगा। ये आपकी हैप्पीनेस को शो करता है, ये आपकी सुख को शो करता है। अगर किसी का अमत्य कारक और मातृ मातृ कारक, चौथे का कौन सा बनता है? मातृ कारक। ये यहाँ पर एम के आएगा ना कि एन के आएगा, मातृ कारक। अगर किसी का ये दोनों मिलता है, क्या लगता है क्या हो सकता होगा? कौन बताएगा इस बात को? अगर किसी का अमत्य कारक और किसी का मातृ कारक इकट्ठा बैठा हो, क्या लगता है क्या होगा? अमत्य कारक हमें पैसा देगा, मातृ कारक हमें प्रॉपर्टी देगा। क्या उस व्यक्ति के पास या उसके घर में या उसके इन चीजों से रिलेटेड उसके पास बहुत पैसा होगा या नहीं होगा? हाँ जी, वहीं से बताओ मुझे, होगा? होगा ना? तो अगर ऐसे इंसान का अमत्य कारक प्लेनेट और मातृ कारक प्लेनेट इकट्ठा होगा, वो उसको अपने घर से ऐसे पैसा मिलेगा। ठीक है, तो पहली highest degree which is which is hmm which is which is आत्मकारक, जिससे हम क्या देखते हैं? Personality, health, everything. Second आमत्य कारक, जिससे वेल्थ देखेंगे, पैसा देखेंगे, फैमिली देखेंगे, कुटुंब देखेंगे, और ये हमारा फर्स्ट आत्मकारक से कम डिग्री वाला होता है। दोनों इकट्ठे बैठे होंगे तो ये क्या बनाएंगे? ये बनाएंगे एक राजयोग। इंसान भी और उसके पास पैसा भी हो। जब आप करोगे कोर्स तो आपको मैं बताऊंगी, अगर दसवें हाउस में होगा तो बंदा जहां खड़ा हो जाएगा वहां पैसा कमाएगा। एक सेकंड में हम देख सकते हैं कि ये कितनी आसानी से बनता है। तीसरा, इसके बाद की जो डिग्री कम है वो हमारा बनेगा भातृ कारक। ठीक है, वो हमें क्या देता है? सेल्फ एफर्ट देता है। वो हमें क्या देता है? हमारी ट्रेवलिंग देता है। वो क्या देता है? हमारा कम्युनिकेशन देता है। वो क्या करता है? हमारी सेल्फ एफर्ट देता है। और हमारे भाई बहन कैसे होंगे, हमारा लक कैसा होगा, हमारे फादर भी इससे देखेंगे हम थर्ड हाउस से। जितना थर्ड, जितना हम जो है अपने भाग्य कारक प्लेनेट पे काम करेंगे उतना ही हमारा भाग्य जागे।
उसके बाद की डिग्री का प्लेनेट आएगा दैट इज मातृ कारक। मातृ कारक क्या होता है, और अभी मैं आपको बताऊंगी इसके बाद, ये छह प्लेनेट करने के बाद कि कौन सा प्लेनेट आपके अमत्य कारक, आपकी मनी के इशू को प्रॉब्लम कर रहा है, वो भी आप लोग चेक करना। चौथा आएगा हमारा मातृ कारक, जो हमारे होरोस्कोप के अंदर फोर्थ प्लेनेट है अपने कंपैरेटिवली डिग्री, तो वो हमें प्रॉपर्टी, सुख वगैरह सब कुछ दे, ठीक है। नेक्स्ट आता है which is very important in Jaimini astrology, that is आपका पुत्र कारक। पुत्र कारक क्या होता है? जो हमारा उसके बाद मातृ कारक के बाद जो डिग्री आती है वो होता है हमारा पुत्र कारक। पुत्र कारक मतलब कि एक तरीके से ये जो ये जो प्लान ये जो पुत्र कारक प्लेनेट होता है, ये हमारी लाइफ में हमें क्या क्या देता है, बहुत कुछ देता है। अगर ये प्लेनेट, अगर हम इसको देखते हैं, ये हमारी लाइफ में जितनी भी क्रिएटिविटी होती है, हमारे को लव मैरिज देखना है, हमारे को बेबी का देखना है, हमारे को प्रोजेंसी देखनी है, हमारे को क्रिएशन देखना है, हमारे कितने बड़े बड़े लोगों से संबंध है, और पुत्र कारक प्लेनेट हमारी पास्ट लाइफ के चीजों को भी हमें बताता है। और अगर ये आपकी लाइफ के अंदर कहीं पुत्र कारक आपके जीवन के अंदर अगर आपका जुपिटर है, मतलब आप बहुत अच्छे कर्म करके आए और बहुत सारी चीजें आपको इतनी आसानी से मिल जाएंगी लाइफ के अंदर। कहीं आपका सूर्य है तो वो आपको एक ऐसी पावर देगा पास्ट लाइफ से ही, ठीक है। आपके जो बच्चे भी होंगे वो आपका एक नाम रोशन करेंगे। आपका जो पुत्र कारक प्लेनेट होगा वो आपकी क्रिएशन, जो भी चीज आप क्रिएटिव क्रिएशन में लाओगे, जो भी चीज आप क्रिएटिविटी में यूज करोगे, वो फट से फेमस हो जाएगी। तो पुत्र कारक प्लेनेट और अगर आपका अमत्य कारक प्लेनेट इकट्ठा होता है तो ये अपनी तरह का एक बहुत बड़ा राजयोग बनाता है। और किसी का आत्मकारक, अमत्य कारक और पुत्र कारक, ये बहुत बड़ा एक योग माना जाता है Jaimini Astrology, ठीक है। नेक्स्ट आता है हमारा जो अब थोड़ा सा गड़बड़ वाला है, सब कुछ अच्छा अच्छा तो देख लिया, इसे हम कहते हैं छठे प्लेनेट को ज्ञाति कारक। ज्ञाति कारक, ठीक है। छठे ज्ञाति कारक प्लेनेट से हम क्या क्या देखते हैं? इससे हम देखते हैं हमारे हेल्थ इश्यूज, हमारे दुश्मन, हमारे एक्सीडेंट्स, हमारी लाइफ में होने वाली जितनी भी चीजें जो हमें पीछे खींचती है, ठीक है। तो ये सिक्स हाउस से रिलेटेड जितने भी इशू होते हैं, एट्थ हाउस से रिलेटेड जितने भी इशू होते हैं, सिक्स हाउस क्या होता है हमारी हेल्थ इश्यूज, एट्थ हाउस होता है हमारे सीवियर हेल्थ इश्यूज, इसी से देखेंगे। और बारहवां हाउस हमारा खर्चा, हमारा कर्जा, हमारा लोन, सब के सब हम ज्ञाति कारक प्लेनेट से देखेंगे, जो हमारे होरोस्कोप में छठी नंबर पे आएगा। यहाँ पर हम डिग्री वाइज इनका एनालिसिस करेंगे। अब यही प्लेनेट, सिर्फ ये प्लेनेट डॉक्टर्स के लिए, सर्जन्स के लिए या उन फील्ड्स के लिए अच्छा होता है, लेकिन बाकी फील्ड, बाकी जगहों पर ये प्लेनेट आपको चैलेंज करेगा। आपको इस, अगर ये प्लेनेट आपका आमत्य कारक के साथ हुआ तो ये आपके मनी के लॉसेस में इश्यूज क्रिएट करेगा। ये प्लेनेट आपका कहीं ना कहीं कंजक्शन में हो जाए आत्म कारक के साथ तो आपके हेल्थ में इशू करेगा। फिफ्थ के साथ आ जाए तो वहां पर अलग तरह का इशू करेगा। तो इस प्लेनेट को आपको मॉनिटर करना चाहिए कि मेरा कौन सा प्लेनेट जो है ज्ञाति कारक है, और उससे रिलेटेड चीजों को आपको न्यूट्रल करना चाहिए अपनी लाइफ के अंदर। अगर आपको उस तरह के इशू आ रहे हैं, उससे रिलेटेड आपको रेमेडीज, डोनेशंस वगैरह करनी चाहिए, ठीक है। तो ये सब चर कारक होते हैं। फिर लास्ट जो आता है वो हमारा सेवंथ पे, लोएस्ट डिग्री पे जो आता है, जिसे हम बोलते हैं दाता कारक। दाता कारक प्लेनेट से हम क्या क्या देखते हैं? दाता कारक प्लेनेट से हम देखते हैं मैरिज, दाता कारक प्लेनेट से हम देखते हैं पार्टनरशिप, और दाता कारक प्लेनेट से हम देखते हैं किसी भी तरह का, जिससे भी हम कोई कुछ भी नया करना चाहते हैं अपने काम के अंदर, हमारी डेली की इनकम में, या कुछ भी हम ऐसा शुरू करना चाहते हैं जिसमें कि हम क्या फैमिली मेंबर्स को लें। अगर आपका दाता कारक प्लेनेट भातृ कारक के साथ है तो आप अपने मेंबर्स के साथ में, घर के भाई बहनों के साथ में लेके काम कर सकते हो। अगर आपका जो दाता कारक प्लेनेट है ये आपकी होरोस्कोप के अंदर आपकी लाइफ को दिखाता है कि आपकी मैरिड लाइफ कैसी रहेगी। अगर आपका दाता कारक प्लेनेट जुपिटर गुरु है, शुक्र है, तो जैसे ही आपके जीवन में शादी होगी आप अपनी लाइफ के अंदर बहुत प्रोग्रेस करेंगे।
अगर यही दाता कारक प्लेनेट आपके पास अगर चंद्रमा से चंद्रमा है तो कहीं ना कहीं आपको आपकी वाइफ सुंदर के साथ साथ बहुत पेशेंस भी उसके अंदर हो। अगर किसी का पार्टनर देखना है आपको तो Jaimini astrology के अंदर आप दाता कारक प्लेनेट को देखोगे। तो ऐसा करके आप अपने साथ के साथ प्लेनेट को एनालाइज कर सकते हो कि कौन सा मेरा प्लेनेट आत्मकारक है, कौन सा मेरा प्लेनेट आमात्य कारक है, कौन सा मेरा प्लेनेट जो है भातृ कारक है, कौन सा मेरा प्लेनेट मातृ कारक है, कौन सा मेरा प्लेनेट जो है पुत्र कारक है, और कौन सा मेरा प्लेनेट ज्ञाति कारक है, और कौन सा मेरा प्लेनेट जो है दाता। क्या मेरा ज्ञाति कारक प्लेनेट किसी को खराब तो नहीं कर रहा, तो वो भी आप देख सकते हो। इनकी दृष्टियां हम समझते हैं उसके अंदर, तो वहां पर हम देखते हैं कि जैमिनी की दृष्टि जो होती है वो अलग होती है। पहले इसको देख लेते हैं, फिर अगर हमारे पास समय हुआ तो हम इसमें और आगे कर लेंगे। तो
जी
जी
मैं बता रहा था मैडम, कोर्स के बारे में बता दूं।
हाँ, कोर्स के बाद एक बारी कोर्स आप एक आ, मैं, मैं शेयर कर, आप करोगे क्या सर शेयर?
हाँ, तो आप शेयर कर रहे हो कोर्स के बारे में?
आप कर सकते वो कोर्स के कंटेंट करोगे? नहीं तो मैं बता, हाँ एक बारी आप कर दो बता।
कंटेंट में बता देता हूँ, कंटेंट हाँ शेयर में कर देता हूँ।
हाँ
देखिए हमारी एक एक्सक्लूसिव क्लास आ रही है Jaimini astrology. हम आपके साथ चलेंगे, एक दिन नहीं, दो दिन नहीं, तीन दिन नहीं, पांच दिन नहीं, दस दिन नहीं, पूरा आधा महीना यानी पंद्रह दिन, बारह दिन की क्लासेस है। एक दो संडे बीच में आ ही जाएगा, तो पंद्रह दिन लगभग ये क्लासेस चलने वाली है। फर्स्ट ऑफ मार्च से ये क्लास स्टार्ट हो रही है। इसमें आप क्या क्या पढ़ने वाले हैं, सारी क्लासेस लाइव ऑन जूम रहने वाली हैं। इसमें आपको वीडियो रिकॉर्डिंग्स भी मिलती हैं, इसमें आपको कंप्लीशन का सर्टिफिकेशन भी मिलेगा, इसमें आपको स्टडी मटेरियल भी सारा का सारा आपको मिलेगा। अब मैडम बताइए कि इसमें हम बारह दिनों में क्या सीखने वाले हैं।
हाँ देखो, इसमें हम सबसे पहले तो ये सीखेंगे फंडामेंटल्स क्या होते हैं ज्योतिष के, ठीक है। ज्योतिष के जितने भी फंडामेंटल्स होते हैं वो कहीं ना कहीं वो कोर लिंक्ड होते हैं, तो वो भी आपको समझना जरूरी है। अगर किसी को ज्योतिष का एक शब्द भी नहीं आता, कोई परेशानी नहीं है, आप सारा समझ जाओगे। वैसे भी ये साइंस अपने आप में अलग है, इसका ज्योतिष अगर आपको आता है नहीं आता कोई फर्क नहीं पड़ेगा। फिर व्हाट इज Jaimini astrology, क्या होती है Jaimini astrology, कैसे इसका उद्गम हुआ, क्या इसके पीछे की स्टोरी है, वो मैं आपको कराऊंगी। फिर इसका इम्पोर्टेंस क्या, क्यों करनी है, जब हमें इतनी सारी चीजें तो हमें करनी क्यों है, वो हम इसमें जानेंगे। जैसे मैंने आज आपको बताया कि ये आसान है, इसमें आप उस मंथ तक पहुंच जाते हो जब आपका इवेंट होना होता है, क्योंकि किसी और पद्धति के अंदर राशि की दशाएं नहीं है, सबके अंदर ग्रहों की दशाएं, राशि की दशाएं कहीं पर नहीं है। ये टोटली प्रोग्राम जो है अपने आप में यूनिक है, क्योंकि इसका बेस जो है राशियां हैं, ठीक है। फिर इसमें हम बात करेंगे बारह राशियों की, बारह राशियों की बात करेंगे कि कौन सी राशि आपको कौन सी चीज से बिलोंग करती है। जैसे एरीज राशि है तो उसके अपने क्या कारक है, तत्व है। अगर वो सिंह राशि है तो उसके क्या कारक तत्व है, उसके बारे में हम डिटेलिंग में बात करेंगे बारह राशियों की। फिर हम नैसर्गिक कारकों की बात करेंगे। नैसर्गिक कारक वो होते हैं जो नेचर ने दिए हैं, जैसे सन है, सन ने नेचर ने दिया। अगर किसी का अभी आपके में से आत्मकारक सन आ रहा है तो उसकी पर्सनैलिटी सन जैसी होगी। अगर किसी का आत्मकारक वीनस आ रहा है तो उसकी पर्सनैलिटी अट्रैक्टिव होगी, उससे लोग बहुत जल्दी जुड़ जाते होंगे, उसको देख के एक अलग तरह की फीलिंग आती होगी। तो उस तरह के हम कारक की बात करेंगे। यहाँ पर हम राशि वैल्यू की बात करेंगे। राशि वैल्यू क्या होती है कि आपका प्लेनेट कहाँ बैठा है, किस तरह के, अगर अभी आपका आत्मकारक जो है और आपका अमात्य कारक टेंथ हाउस में बैठा है, टेंथ हाउस में, तो वो आपको अलग तरह का स्टेटस देगा। लेकिन वो अगर सेवंथ हाउस में बैठा है तो वो अलग तरह का स्टेटस देगा। तो हम राशि वैल्यू पढ़ेंगे। हम यहाँ पर डबलेटेड, एग्जॉल्टेड, फ्रेंड और एनिमी, इनका कॉन्सेप्ट भी पढ़ेंगे और उसको कैसे यहाँ पे अप्लाई करेंगे, जो कि एडवांस का पार्ट होता है, उसको भी हम सीखेंगे। क्योंकि ग्रहों का बलाबल कैसे देखेंगे, उसके साथ में ये कॉन्सेप्ट को समझना बहुत जरूरी होता है। व्हाट आर द चर कारकास, जो मैंने अभी आपको बताया, इसकी हम डिटेलिंग में बात करेंगे। आत्म कारक क्या होता है, अमत्य कारक क्या होता है, और इनकी सबकी इंपॉर्टेंस, इनकी पूरी डिटेलिंग, भातृ कारक क्या होता है, सबकी इंपॉर्टेंस, मातृ कारक क्या होता है, पुत्र कारक क्या होता है, घातिक कारक क्या होता है, दारा कारक क्या होता है। फिर पितृ कारक इन Jaimini Astrology, ये अलग से एक टॉपिक है, वो इसमें पढ़ेंगे कि पितृ कारक कौन से हैं। इसके अंदर सन और वीनस होता है, जिसका जन्म जो होता है रात को होता है, उनका वीनस होता है, जिनका दिन में होता है, वो मैं आपको कराऊंगी। दृष्टि कैसे देखते हैं इसमें, वो दृष्टि को हम पढ़ेंगे। Concept of movable, fix and dual, वो हम पढ़ेंगे। सारा दशा सिस्टम पढ़ेंगे, जो इसकी पूरी जड़ है, वो मैं आपको पूरा बन, मतलब हम किसी और एस्ट्रोलॉजी में नहीं सिखाते, लेकिन इसमें मैं आपको पूरी की पूरी चर दशा, अंतरदशा कैसे कैलकुलेट करते हैं, कैसे करते हैं, पूरा का पूरा मैं इसमें कैलकुलेट हम करना सिखाऊंगी। दशा सिस्टम किस सीक्वेंस से चलता है, किस ऑर्डर से चलता है, क्योंकि जेमिनाई में दशा सिस्टम का ऑर्डर हर किसी का अपना अलग अलग होगा, हर किसी की दशा अपनी अलग अलग होगी, हर किसी के अंतरदशा अलग अलग होगी। इसमें हम कारकांशा लगन की बात करेंगे, जो कि इसका एक आधार है, जिससे आप रिसेंट में होने वाले इवेंट्स को या करंट में होने वाले इवेंट्स को या आपकी महादशा अंतरदशा के इवेंट्स को बहुत आराम से देख लेते हो। उपपदा क्या होता है, पदा क्या होता है, वो हम बात करेंगे। अरुदा लगन की बात करेंगे और इसकी प्रिडिक्शंस अरुदा लगन की, दुनिया आपको क्या समझती है और आप हो क्या, रियलिटी जो इसी एक साइंस की बहुत अच्छी यूनिक वे है, अरुदा लगन की हम बात करेंगे और इसकी प्रिडिक्शन करेंगे। महायोग सीखेंगे, राजयोगा सीखेंगे Jaimini Astrology में, इसकी प्रिडिक्शन चर दशा से कैसे करेंगे वो हम सीखेंगे, प्रिडिक्शन ऑफ इवेंट्स हम सीखेंगे, concept of balancing the remedies in dasha system वो हम सीखेंगे। तो पूरा ये हमारा ऐसा वाला कोर्स नहीं है कि जिसमें थोड़ा सा सीख के आपको कुछ नहीं समझ में आया, ये अपने आप में पूरा का पूरा कोर्स है। ठीक है?
चलिए तो अब कोर्स की एनर्जी एक्सचेंज की भी बात कर लेते हैं, जितने भी आप सब लोग यहाँ हैं। फर्स्ट ऑफ मार्च से स्टार्ट हो रहा है। बैच टाइमिंग इसका नौ बजे का है, यानी कि इवनिंग का रात को नौ बजकर एक मिनट पे पीएम पे है। एनर्जी एक्सचेंज ग्यारह हजार एक सौ ग्यारह। मैं आपको बता रहा हूँ, आपने कहीं से भी कोर्स किया भी होगा तो उन्होंने आपको बेसिक कोर्स ही कराया होगा, दैट इज फॉर श्योर। ये एक कंप्लीट प्रोफेशनल कोर्स है, इसके अंदर आपने कंटेंट देखा होगा, पूरा का पूरा कंटेंट हम आपको इसके अंदर लाइव ऑन जूम सिखाने वाले हैं। पहले पंद्रह आने वालों के लिए इसका एनर्जी एक्सचेंज डबल सेवन डबल सेवन है, तो आप सब लोग सात हजार सात सौ सतहत्तर रुपये देकर इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो रिकॉर्डिंग्स, सर्टिफिकेशन और स्टडी मटेरियल मिलेगा आपको, ग्रुप सपोर्ट भी इसके अंदर आपको मिलेगा। तो ये बारह दिन की एक्सक्लूसिव क्लास है Jaimini Astrology, आप सब लोग ज्वाइन कर सकते हैं। मेरा नंबर है seven double six triple five nine five double six, इस पर आप पेमेंट की डिटेल मांग सकते हैं। और जो लोग ऑलरेडी हमसे ज्वाइन हैं और या जो नए आए हैं उन्हें मैं एक बार पेमेंट डिटेल वापस से शेयर कर देता हूं ताकि आप डायरेक्ट पेमेंट कर कर भी स्लिप को मेरे नंबर पर शेयर कर सकें। जिस नंबर पर आपको पेमेंट करना रहता है वो है nine six seven five one seven double six double six. इस नंबर पर आप पेमेंट कर सकते हैं और शेयर कर सकते हैं आप मेरे नंबर पर, तब आपकी सीट रिजर्व हो जाती है। Seven double six triple five nine five double six. Bank detail आपके सामने है, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड कहीं से भी आपको पेमेंट करना है तो आप मुझे लिंक ले सकते हैं, मेरे नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर कर आप लिंक ले सकते हैं। अब मैडम इनाम बहुत सारे लोग देखिए जिनकी किस्मत में होगा उन्हीं को इनाम मिलेगा एक कुछ, क्योंकि देखिए पढ़ाने के लिए तो बहुत कुछ है, अगर हम तीन दिन भी इसको पढ़ाएंगे ना तो भी आपके लिए कमी है। तो एक छोटा सा टॉपिक था, थोड़ा सा ग्लिम्स था कि इसमें हम किस तरीके से सीखते हैं, लेकिन इसमें बहुत कुछ है।
ये तो आपने अभी आधा परसेंट भी नहीं देखा है जो हमने पढ़ाया है ना। और बारह दिन के इस कोर्स, मतलब पूरे के पूरे में जो कोर्स है उसके अंदर आप बहुत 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 कुछ सीखने वाले हैं।
जी। जी।
और एक तो देखिए, मैं तो कहता हूँ अपग्रेड योरसेल्फ हमेशा। आपने अगर ये कोर्स नहीं किया तो आप कीजिए, और जिन्होंने भी किया है उनको मैं बोल दूँ कि पूरा कोर्स आप अटेंड करेंगे तो आपको बहुत आनंद आएगा, क्योंकि हमने पूरा का पूरा इसके अंदर कॉन्सेप्ट को क्लियर किया है। और मैं हमेशा, मेरा ये स्ट्रांगली बिलीव है कि हम सब लोग नोबेल कॉस्ट के लिए ही काम कर रहे हैं। हमारे द्वारा अगर किसी एक व्यक्ति के लाइफ में भी ब्लेसिंग आ जाती है, हालांकि मैडम ने तो इतने लोगों को ब्लेसिंग दी है, बहुत सारे टेस्टिमोनियल हैं हमारे पास, लेकिन हम ये सीख कर अगर किसी एक व्यक्ति की भी मदद अपनी लाइफ में कर देंगे ना, तो पता नहीं कितने जन्मों का हम आ, अपने पाप को धो सकते हैं। तो इस नोबल कॉस्ट के लिए आप आगे आइए, सीखिए। ये हमारी सारी की सारी जो वेदों में पुराणों में जो ज्ञान है उसको किस तरीके से आगे से आगे ट्रांसफर हमारी पीढ़ी को करना है। हम बच्चों को अपनी ट्रेडिशन के बारे में बताते हैं। एक सिंधी का बच्चा सिंधी के ट्रेडिशन जानता है, एक जैन का बच्चा जैन के जानता है, लेकिन क्यों हम ये विद्याओं को जो हमें आगे ट्रांसफर करनी चाहिए हम नहीं करते हैं? सोचने वाली बात है। थोड़ा सा आपको लगता है कि एस्ट्रोलॉजी बहुत हार्ड है तो चित्रा मैडम से सीखिए, वो इतना सरल तरीके से पढ़ाती हैं, इतनी लेमन लैंग्वेज में पढ़ाती हैं कि आपको एस्ट्रोलॉजी भी ऐसे लगेगी कि अरे वाह मजा आ गया। तो आप सब लोग आइए, थोड़ा सा हार्डवर्क तो करना ही रहता है, एस्ट्रोलॉजी है, लेकिन एक बार आपने ये काम कर लिया तो लोग भी आपके चमत्कार को नमस्कार करेंगे और ये इसकी साइंस को आप समझ जाएंगे। जी मैडम, आप कुछ कहना चाहते हैं तो बोलिए।
देखो, एक्चुअली में Jaimini Astrology में लोगों ने काम ही नहीं करा। Jaimini Astrology अपने आप में ऐसा यूनिक वे है प्रिडिक्शन का और चीजों के पास पहुंचने का। देख, लोग क्या सीखना चाहते हैं एस्ट्रोलॉजी में, है ना? और इस, जो इसके अंदर एक यूनिक वे है वो किसी और एस्ट्रोलॉजी में नहीं है। हर एक एस्ट्रोलॉजी के जो पार्ट्स है ना, उसके डिफरेंट डिफरेंट स्पेशलिटी है, किसी और में राशि की दशा ही नहीं है। और कोई भी, मैं, मेरा ऐसा सोचना है कि अगर हम एक जैमिनी का बेसिक कोर्स करते हैं और जहां हमें पत समझ में ही नहीं आया, या जैसे हम एप्लीकेबल ही नहीं कर पाए, उसे सीखने का कोई फायदा नहीं। कराओ तो पूरा करो, इतना तो करा दो कि आप प्रिडिक्शन कर लो, इतना तो कराओ कि एक सिंपल कॉमन मैन को समझ में आए, इतना तो कराओ कि कॉमन मैन उसको करने के बाद कुछ प्रिडिक्ट कर पाए। नहीं तो उस कोर्स को मेरे हिसाब से तो करने का कोई फायदा है ही नहीं। इसीलिए हम, मैंने तो डिजाइन भी नहीं करा। मैंने कहा मैं कराऊंगी तो मैं ऐसा ही कराऊंगी, नहीं तो मैं नहीं कराऊंगी। वो जान लिया। आज आपको जो कॉन्सेप्ट दिया, चाहे हमने आपको पंद्रह बीस पच्चीस मिनट में जो भी दिया, एटलीस्ट आपको ये तो पता कि चला कि सेवन प्लैनेट्स देखते कैसे हैं, सेवन प्लैनेट्स करते क्या हैं, और इन सेवन प्लैनेट्स का आधार क्या है। अगर मुझे मेरा पैसा देखना है तो मैं कैसे देखूं, मेरा ये देखना है तो मैं कैसे देखूं। एक कॉन्सेप्ट तो आपको क्लियर हुआ।
किसी को भी आप बोल तो सकते हो कि हाँ मुझे जामिनी का ये पता है, जामिनी चर कारक पे है, ये तो बता सकते हो। तो कोई भी चीज को आ,
मैडम एक चीज मैं आपसे और ऐड करने के लिए कहूंगा कि आपने शायद ऐड करी है कि आपने कहा कि ये कारक है, ये कारक है, इससे आपका भाई बहुत ही अच्छा इसमें पैसा ही पैसा आएगा, या इस जगह पे खड़े हो गए तो ये आएगा, लेकिन जिसके नहीं आता है क्या उसके लिए रेमेडीज भी दोगे ताकि वो अपने भाग्य में थोड़ा सा?
नहीं इस, इस, हाँ बहुत अच्छा क्वेश्चन किया पुरुषोत्तम जी, बहुत ही बढ़िया। कहते हैं ना कि सामने वाले की कब माइंड में एक कैसा क्वेश्चन आ जाए। इसमें एक और भी चीज है, जैसे आपका मान लो अमत्य कारक मैंने बोला, अमत्य कारक को भी हम कैसे चेक करते हैं, हम कारकांश लगन बनाएंगे। मान लो आपका वो कहीं पर सिक्स हाउस में आ गया, ठीक है, या धातिक कारक के साथ उसकी कहीं दृष्टि आ गई, लेकिन आपकी महादशा में वही प्लेनेट अगर टेंथ में आ जाए तो वो आपको उस टाइम पे बहुत पैसा दे देगा। उसकी, उसका स्थान बदल सकता है आपकी महादशाओं में, आपकी अंतरदशाओं में। इसीलिए बहुत सारे लोग अपने लाइफ में देखा होगा जिनके पास कुछ नहीं है बहुत पैसा आ जाता है अचानक से। कोई जरूरी थोड़ी ना के पास नहीं है तो नहीं है। बीस साल, पंद्रह साल, पैंतीस साल जिंदगी के निकले, लेकिन बीच में दो ढाई साल ऐसा आया कि बहुत पैसा हो गया। तो इस साइंस के अंदर एक बहुत ब्यूटी ब्यूटीफुल ये बात है कि ये आपको महादशा और अंतरदशा में, जो कि यहाँ पर राशि बेस्ड है, उसमें भी आपको बहुत धन दे सकते हैं, भले ही आपकी होरोस्कोप के अंदर उसका योग ना हो। ठीक है, तो बहुत अच्छा है ये।
जी मैडम, अब आप कोई एक क्वेश्चन पूछिए ना जो सबको आता हो, कम से कम सबकी लॉटरी तो लगे जो आए हैं।
हम्म, लॉटरी तो जो, जो पढ़ा उसी में से पूछ लेते हैं, वो तो सब बता ही देंगे। अमत्य कारक प्लेनेट क्या होता है?
चलो कौन बताएगा, सब लोग हैंड रेज कर लीजिए। दो मिनट का समय हम देते हैं ताकि हो सकता है किसी न किसी का रैंडमली आंसर, जिनका दो लोगों का निकल चुका है, राजेश जी का और एक मैडम थी, वो हैंड रेज ना करें, नहीं तो उनके बाद दो दो पहुंच जाएंगे। क्या मतलब, कितने लोग हैंड रेज करते हैं जिनके कैमरे ओपन है, जिनके कैमरे ओपन नहीं है जैसे पूजा रानी जी है तो आप हैंड डाउन कर सकते हैं। चलिए, इन सब लोगों को पता है कि आत्मकारक क्या, अमत्य कारक, सॉरी।
अमत्य कारक प्लेनेट।
तो हम किन्हीं भी दो लकी विनर्स का नाम ले लेंगे, एक लेडी और एक जेंट्स का, देखिए कौन बता पाता है। ठीक है मैडम, तो बहुत टाइम से मैं देख रहा हूँ कि डॉक्टर जी का एक हैंड रेस है, सबसे पहले तो उनसे ही बात कर लेते हैं, वो कुछ पूछना भी चाहते हैं शायद।
हम्म।
राधे राधे सर।
हाँ जी सर, एक्चुअली मेरे हाँ जी, फर्स्ट टाइम आया हूँ।
सर फर्स्ट टाइम आए हैं आप हमारे पास, हमारे इस बहुत बहुत स्वागत है सर आपका, बने रहिए जिस भी ग्रुप में है, बहुत सारी चीजें आपको मिलने वाली है इसमें। जी सर प्लीज।
Thank you sir. Actually मैंने हैंड राइज किया था, मेरे एक क्वेश्चन था तो इसीलिए किया था।
जी
पहले आप लोगों का जो क्वेश्चन है जैसे अमात्य कारक क्या होता है, वो सेकंड हाईएस्ट जो जिसका डिग्री होता है वही अमात्य कारक बनता है। और उसका वेल्थ का जनरेशन हो गया, जैसा हमारा कर्म के साथ जो प्रोफेशन के साथ जो मतलब कि हमारा मानी आएंगे, कैश फ्लो, ये सारा कुछ अमात्य कारक रूल करता है। अ, मैडम मैं क्वेश्चन पूछ सकता हूँ?
बिल्कुल।
हाँ जी, पूछिए पूछिए, बिल्कुल सर।
हाँ जी। आ, जैसे बताया गया था कि आत्मा कारक एंड अमात्य कारक अगर एक साथ बैठा हो और तो एक राजयोग बनता है। लेकिन अगर देखिए, अगर प्लेसमेंट अच्छा है, house wise suppose tenth house या नाइन्थ हाउस में बैठा है, उसके बाद अगर कोई एक जैसे डेबिलिटेशन में आ गया, उस कंडीशन में एक का जैसे मतलब कि हम लोग जब अगर पराशरी फॉलो करते हैं, डेबिलिटेशन मतलब उसका एक नीच अवस्था, उसका फल देने का मतलब कि वो क्या जो इफेक्टिवनेस जो कम हो गया, ऐसा बोल सकते हैं।
हम्म,
तो आपका जैसे और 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 एक नेक्स्ट क्वेश्चन भी है उसमें कि अगर कोई जैसे मैं बहुत दिनों से वैदिक का जो पराशरी ज्योतिष है वो फॉलो कर रहा हूँ, अगर जैमिनी एंड पराशरी कॉन्फ्लिक्ट कर रहा है, जैसे अ, जैसे कुंभ लगन के लिए वीनस हो जाता है योग कारक एज पर पराशरी उसका, और यहाँ पे आ गया जैसे ये ज्ञाति कारक में आ गया, तो उस कंडीशन में कैसे हमको क्या समझना पड़ेगा?
हम्म, हम्म,
क्योंकि मैं उस डोमेन से इस डोमेन में सीखने की थोड़ा बहुत कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि मेरा मोटिव ये था कि वैदिक में अगर पराशरी में फॉलो कर रहा हूँ, अगर कोई दूसरा पद्धति से भी अगर कोई रिजल्ट्स का वेरिफिकेशन हो जाए ना, तो मतलब कि हंड्रेड परसेंट कन्फर्म कर सकते हैं।
हम्म।
मैडम यही क्वेश्चन है।
हाँ देखो, आपने अच्छी बात बोली, जैसे आपने बोला कि वो हाउस पे डिपेंड करता है, राइट? ठीक है। जब हम इसके अंदर दशाएं निकालते हैं, जब हम जाम-, Jaimini Astrology में दशाएं निकालते हैं तो कुछ तो निकलती है हमारी जॉडिक के साइन से चलती है क्लॉकवाइज, ठीक है। जब हम सव्य असव्य को फॉलो करेंगे, ठीक है। जब हम कारकांश लगन बनाएंगे तो इनकी मूवमेंट चेंज हो जाएगी, लाइफ में आपका वो अलग दिखाएगा। जब आप महादशा से लग्ना बनाओगे तो हो सकता है कि जो आपका कॉम्बिनेशन है उसका हाउस चेंज हो जाए, जो कि पराशरी में नहीं है ना, वो यहाँ पर है। और वो एक राशि भी आपको दिखाएगा। आपकी जब महादशा चलेगी और महादशा को आप जब डिवाइड करके अंतरदशा आएंगी, तो जब उसमें बैठे हुए प्लेनेट होंगे, एक तो हम दृष्टि देखेंगे, जो हमने एक कॉन्सेप्ट आपको बताया कि यहाँ पर राशि का कॉन्सेप्ट रहता है, मतलब यहाँ पर फिक्स राशि जो होती है मूवेबल को देखती है, जो कॉन्सेप्ट है मूवेबल फिक्स को देखती है, लेकिन अपनी नेबरिंग राशि को वो नहीं देखती, और डुअल साइन डुअल को देखता है। हम राशि देखेंगे, हो सकता है कि जब मान लो कि आपका वीनस महादशा के अंदर हमारा हाउस उसका चेंज हो गया, राइट। अब वो अपने हाउस से भी, मान लो वो आपका दाता कारक है, वो अपने हाउस से भी और दृष्टि के हाउस से भी, जो उसको दृष्टि दे रहा है, जिस मान लो फिक्स राशि में उसको चर राशि दृष्टि दे रही है, तो जब चर राशि की उसकी अंतर्दशा होगी तब भी आपका इवेंट हो जाएगा, और जिस राशि में बैठा उसमें भी आपका इवेंट हो जाएगा। तो आपके अगर महादशा चार साल की है, इसमें तो ऐसा भी नहीं है ना कि आपकी दशा कोई आठ साल की है, कोई चार साल की है, कोई आपके अपने हॉरोस्कोप पे डिपेंड करती है। जब आप कैलकुलेट करोगे वो आपको वैसे भी मिल जाएगी, मैं आपको ओरली भी मतलब मैं सिखाऊंगी।
हम्म,
तो उस चार महीने में जहां पे वो दृष्टि दे रहा है, जिस राशि से दृष्टि दे रहा है, मान लो वो एरीज से दृष्टि दे रहा है, तो उस चार महीने में भी आपका काम हो जाएगा। और मान लो अगर वो चार महीने आपकी लिब्रा में आया, लिब्रा की दशा चली, तो उसमें भी हो जाएगा। ये फर्क है।
अच्छा।
हम्म।
Okay, thank you ma'am.
आप पूछे, आपका डाउट क्लियर हुआ?
सर का डाउट एक्चुअली ये है कि
डाउट मतलब उसी में, हाँ, अगर कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है ना वैदिक और उसमें जो पराशरी और इसका कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है, जैसे अ, यहाँ पे डिफाइन किया गया है कि जैसे ज्ञाति कारक है वो क्या करता है कि हेल्थ इश्यू देता है, एनिमी, एक्सीडेंट, ये सब का कारक होता है। और वही अगर पराशरी में हम लोग देखते हैं ना, एक एक होता है कि नेचुरल बेनिफिट होता है। अगर मैंने ही जो एग्जांपल लिया था कुंभ लगन के लिए, वीनस एक नेचुरल बेनिफिट भी है, वहां पे फंक्शनल बेनिफिट भी हो गया, लेकिन उसी लगन के लिए, उसी मतलब चार्ट के लिए वो ज्ञाति कारक बन गया। तो उसमें क्या मतलब कैसे-
हाँ, तो ज्ञाति कारक वहां पे नुकसान करेगा, लेकिन अगर आपका अगर कुंभ राशि, अगर आपका पराशरी भी आप फॉलो कर रहे हो, तो अगर छठे घर में आपका शुक्र हो गया तो वो भी आपको नुकसान करेगा। और वैसे भी जब आप एक एस्ट्रोलॉजी, पराशर तो पूरा समुद्र महासागर साइक्लोपीडिया है, जैसे भी आप जो भी एक एक एस्ट्रोलॉजी को लेके आओगे तो आप उसको उसके ही रूल्स को फॉलो करने के बाद आपकी जितनी नॉलेज है अगर आप कर सकते हो। मैं दस तरह के एस्ट्रोलॉजी सिखाती हूँ और दस तरह के एस्ट्रोलॉजी के ब्लेंडिंग भी कर लेती हूँ। तो आप ब्लेंड करके अपना एक अनुभव किसी के साथ भी, या अपनी एक रिसर्च या अपनी एक नॉलेज के आधार पर आप अपनी प्रेडिक्शन,
अच्छा, मैं मैं एक्चुअली मैं वही देख रहा हूँ एक्चुअली, जो जहाँ पे मैं पराशरी में मतलब कि क्लियर कुछ इंडिकेशन नहीं मिल रहा है, वहां पे अगर कोई दूसरे एंगल से अगर कुछ अगर इंडिकेशन मिल जाता है, मेरे प्रेडिक्शन में हेल्प होंगे।
है ना। लेकिन हाँ, यस, हम्म, यस। अगर आप अगर अगर एक ही ज्योतिष में सारा कुछ होता, सारी ज्योतिष अपने आप में यूनिक है।
मैं मेरा हाँ,
और मजे की बात यह है कि अगर अब अगस्त्य नाड़ी है, चंद्रकला नाड़ी है, अगर एक ही ज्योतिष में सारा कुछ मिल जाता तो इतनी सारी शायद रिसर्च ही नहीं होती।
हाँ सर।
अब एक स्टडी किया, उसमें लगा कि इतने साल लगेंगे, पराशरी में तो साल डेढ़ साल पढ़ने के बाद वो तो हमारे जैसे रिसर्चर या जो बहुत ज्यादा करते हैं उनका काम है कि करते रहो करते रहो करते रहो। तो उन्होंने एक टॉपिक को पकड़ा, उस पर रिसर्च किया। अब मैंने यहाँ से कारकों का निकाल दिया। अब हो सकता है कि कोई अपने अमत्य कारक का ही दान करे जा रहा हो, दान करे जा रहा हो, दान करे जा रहा हो, उसको पता ही नहीं है।
है ना। और जो आरूढ़ लगन है उसमें जब आप पढ़ोगे आप पाओगे कि जिसकी पर्सनैलिटी हम जैसे समझ रहे वैसी नहीं है, जो हम देख के समझ रहे, जो हम लगन से समझते हैं। जब आपके पास कोई व्यक्ति आता है और आप कहते हो सामने वाला बहुत अच्छा है, लेकिन दूसरा व्यक्ति क्या कहता है, तुझे नहीं पता कैसा है, मैं जानता हूँ उसे कैसा है। वो मैं जानता हूँ कैसा है, वो यहाँ आरुष लगन से ही बता सकता। आरूढ़ लगन को, आरुष लगन को जब आप इसको पढ़ोगे, सब सेम ही नेम है, तब आप बता सकते हो यार ये पर्सनैलिटी ऐसी नहीं ऐसी है।
जी।
तो आपके जो अपने प्रिडिक्शन है वहां से एक एक चीज ऐड ऑन होती जाती है और आप अपनी जो भी प्रिडिक्शन करते हो आप औरों से अलग बन जाते हो, क्योंकि वो चीज उसके पास नहीं है, वो चीज आपके पास है।
Yes ma'am, thank you.
बिल्कुल बिल्कुल सर, आप उसको सीखिए, सीखने के बाद देखिए, जब तक हम कुछ चीज को समझते नहीं है ना, ऊपर ऊपर से नहीं देखते उसको, अंदर से देखते हैं। मैडम हमारी बीएनएन भी कराती है, प्रश्ना भी कराती है, जहाँ डेट ऑफ बर्थ ही नहीं है, प्रश्ना एस्ट्रोलॉजी भी हमारे पास है, मुहूर्त शास्त्र है हमारे पास, हमारे पास केपी एस्ट्रोलॉजी है, भृगुनंदी नाड़ी है, बहुत सारी, मतलब इतनी सारी चीजें कराती है।
हम्म।
उसके बाद जब आ, मैडम की प्रिडिक्शन रेमेडीज ऐसे जाती है कि उनको वो बैंगोन लगती है। रेमेडी तो आपके पास ढेरों मिल जाएंगी, आप गूगल पे केवल ये डालो कि मेरे को ये समस्या है और मेरे को बताओ, उनको पता ही नहीं कि ये करना है कि नहीं करना है। आधे लोगों को तो ये भी नहीं पता है कि जो अगर शुक्र ग्रह स्ट्रांग है तो उसका दान करना है भी कि नहीं करना है, कि उसको उसका दान नहीं करना चाहिए, लेकिन करे जा रहे हैं लोग। बहुत सारी चीजें होती हैं, जब आप ये सब चीजों को सीखते हो तो आप उसमें और महारत हासिल कर लेते हो। ज्ञान का कोई अंत नहीं है, आज भी लोग रिसर्च कर रहे हैं और बहुत सारी कर रहे हैं। जैसा कि आप वैदिक पे चल रहे हैं तो वैदिक ही सभी की जननी है, लेकिन उसमें आप एड ऑन एड ऑन करते जाएंगे तो उनका सबका कंक्लूजन जब निकलेगा सारी चीजों में, जब आप पूरा का पूरा कराओगे। इसी तरीके से मैं आपको कहता हूं कि हमारे मनीष सर हैं, वो भी सिर्फ वैदिक नहीं कराते, वो वैदिक कराते हैं, हिब्रू कबाला कराते हैं, वो कैल्डियन कराते हैं, लोशु ग्रिड कराते हैं, और पूरी की पूरी numerology के बाद अप्लाइड numerology कराते हैं। लेकिन केवल अगर आपने वैदिक पढ़ लिया तो आप तो कहेंगे कि भाई थ्री सिक्स नाइन तो हमारे ये हैं, और अगर आपने चाइनीज पढ़ लिया तो थ्री सिक्स नाइन तो हमारे एनिमी है। तो इस तरीके से कॉन्फ्लिक्ट होता है, जैसे कि आपने सोचा। बहुत आपने क्वेश्चन बहुत आपने अच्छा पूछा, दिल खुश कर दिया। आपको मिलता है एक पेंडेंट, अगर आप मेरे नंबर पे अपना एड्रेस डाल देंगे तो हम एक बेयर मिनिमम चार्ज जो भी आपकी जगह का शिपिंग होगा वो लेंगे और आपको बताएंगे। लेकिन आपके क्वेश्चन ने दिल जीत लिया, बहुत गहनता से आप सोच रहे थे, बहुत बहुत धन्यवाद।
हाँ। हम्म।
एक क्वेश्चन हम और ले लेंगे, मतलब आंसर ले लेंगे।
हाँ जी।
आंसर तो सब लोग सेम ही बताने वाले हैं मैडम, फिर किसका लेना है?
अरे हाँ, और दूसरा ले लो।
आप ही एक लेडी का ले लो।
और डॉक्टर एक एक डॉक्टर धीरमन, आप एक चीज समझो, आप वैदिक में भी अगर आपकी, आप वो उसका दुश्मन नहीं है, न्यूट्रल है, लेकिन वो वो भी आपका वहां पे हाउस मैटर करेगा कि वो आपकी कुंभ राशि कौन से हाउस में आ रही है। यहाँ पर जब वो कुंभ राशि के अंदर आपकी अंतरदशा जाएगी तो उस टाइम इम्पैक्ट आएगा, बाकी टाइम नहीं।
अच्छा।
हम्म, जब कुंभ राशि की महादशा चलेगी, क्योंकि यहाँ राशियों की दशाएं चलती है, यहाँ प्लेनेट की चलती ही नहीं है, और कुंभ राशि की अंतरदशा चलेगी। तो ये अपने आप में पूरा यूनिक अलग मेथड है। जिस इसमें एस्ट्रोलॉजी में हर एक सिस्टम अपने आप में अलग है। अब लाल किताब के अंदर आप देखो ना, वैदिक वैदिक से ही तो सारी निकली है, लेकिन उसके फंडे बिल्कुल अलग है। तो हम एक दूसरे के साथ मर्ज नहीं कर सकते, हम एक दूसरे के साथ अच्छी अच्छी चीजें निकाल के, अगर आप रिसर्चर हो, क्योंकि कहीं ना कहीं आप, आपको जो मैं देख पा रही हूँ, कहीं ना कहीं आपका जुपिटर बलवान है, ठीक है। ये जुपिटर आपका कहीं ना कहीं मरकरी के साथ या मून के साथ एस्पेक्ट में है, तो कहीं ना हाँ, तो आपको उसकी जड़ तक जाना है, तो ऐसे लोग ही कर पाते हैं, ठीक है।
मून कैसा?
चलो जी।
आ, मैडम मैं एक मिनट अगर देते आप आपसे परमिशन मिलता है तो एक शेयर करना चाहता हूँ। जैसे मुझे जैमिनी का बहुत कुछ आता नहीं है, लेकिन मैंने बहुत सारे कुंडली में ये मिला है मुझे कि जैसे हमारा अमत्या कारक हो गया ना, सेकंड हाईएस्ट डिग्री, बहुत सारे कुंडली में मैंने देखा है कि अ, अगर वैदिक पद्धति या पराशरी पद्धति भी हम लोग फॉलो करते हैं तो वहाँ पे टेंथ हाउस जो हमारा कर्म स्थान होता है ना, वहाँ से एसोसिएशन आ ही जाता है, कोई ना कोई एंगल से जरूर आता है।
हम्म। मैं आपको एक बात बताऊं, मैं आपको एक चीज बताती हूँ।
हाँ जी। हम्म।
मैंने इतनी सारी एस्ट्रोलॉजी एक ही पर्सन ने सीखी है, और आप खुद सोच के देखो कितना डिफिकल्ट काम है। मैं इतनी सारी में प्रैक्टिस करती हूँ, एंड रिजल्ट आप सारी एस्ट्रोलॉजी में जाओगे तो आपको एक ही रास्ता मिलेगा, चाहे आप किसी भी साइंस से चले।
हाँ जी।
आपने हमारे साथ डेट ऑफ बर्थ तो शेयर नहीं की ना सर?
नहीं नहीं।
हाँ, और मैडम ने आपको आपकी प्रिडिक्शन भी आपको बैंग ऑन बता दी, आपने खुद एग्री किया है। आइए सीखिए, बहुत अमेजिंग साइंसेस हैं। End of the day result सबका सेम ही आता है, लेकिन उसको आ, देखने का एक नजरिया अलग सा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम,
हाँ, एक को पढ़ेंगे तो दूसरे को साइड रखना पड़ेगा, फिर बाद में ब्लेंडिंग करेंगे।
हाँ
दोनों के रूल, दोनों के रूल का एक साथ ब्लेंडिंग करोगे तो गड़बड़ हो जाएगी।
ब्लेंडिंग।
पहले सीखो, उस पर थोड़ी सी प्रैक्टिस करो, फिर ब्लेंडिंग करो, यू विल बी परफेक्ट। अब मैं बहुत सारी चीजें पकड़ती हूँ, मैं बी एन एन का पकड़ती हूँ, अभी आपका मैं जुपिटर देख लूँ कि आपका जुपिटर कौन से हाउस में बैठे है, मैं आपको उसके ट्रांजिट से बता दूंगी कौन से हाउस में इस साल में आपके साथ इवेंट होगा, तो प्रैक्टिस हो जाती है। ठीक है, चलो जी, एक का और ले लो।
चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम ले लेते हैं। एंजल आई है हमारे पास, तो एंजल जी का ले लेते हैं। एंजल निधि सिंह जी।
राधे राधे मैम।
राधे राधे।
मैडम आपका नाम एंजल है कि निधि सिंह जी है?
पहले तो मैम निधि है, लेकिन आगे फिर एंजल लगा लिया है मैंने।
क्या बात है, क्या बात है, चलो इसी बहाने आपका नंबर आ गया।
मैम पहले तो मैं अ, ये चित्रा मैम के बारे में कहना चाहूंगी कि ज्ञान तो मैम रखती ही रखती हैं, ज्ञान होना भी बहुत अच्छी बात है, लेकिन साथ ही मैम बहुत ही अच्छे नेचर की है। ये चीज एकदम मुझे हार्ट मतलब एकदम मेरे दिल को टच करती है कि मैम एकदम बहुत ही अच्छी ह्यूमन बीइंग है। ये अ, मैम की बहुत अच्छी क्वालिटी है। और सर भी बहुत अच्छे हैं, जो कि उनका नाम ही है पुरुषोत्तम सर।
<laughs> मैडम आपको हमने रिश्वत तो नहीं दी है ना कहीं?
तो म- ये आप नो मैम, बिल्कुल नहीं।
<laughs>
मैम पता है चैट आप ना डिसेबल कर देते हैं। मैं का- एक दो बार जो वेबिनार मैंने देखा है ना, मैं मैम की मैं तारीफ करना चाहती हूँ, लेकिन तारीफ कर ही नहीं पाती हूँ क्योंकि आपकी चैट डिसेबल रहती है।
वो हम जानबूझ के करते हैं मैडम, क्योंकि क्या है जब मैडम पढ़ाती है ना तो एकदम से कोई चैट डालता है ना या कुछ क्वेश्चन बोलता है, मैं भी मैं भी मेरा इस घर में ये, तो सारा ध्यान उधर जाता है, तो इसलिए हम चैट डिसेबल करते
आज मुझे यस मैम। हम्म, हाँ। यस यस यस। तो आज मेरी फीवर सा आया हुआ है, हालांकि मेरी तबीयत ठीक नहीं है, लेकिन मैम ने जो भी ज्ञान दिया उसको बहुत मैं ध्यान से सुन रही हूँ। मेरा मतलब मेरी हार्ट बीट बहुत ज्यादा भी हो रही है, तबीयत ठीक नहीं है मेरी, लेकिन मैं ने मैम मैम ने इतनी मतलब सिंपलिसिटी से सि- सिखाया है कि मतलब वाकई में एस्ट्रोलॉजी में भी।
हैं। अच्छा, तो आप क्वेश्चन का आंसर दे दीजिए तो फिर आपको गिफ्ट भेज दें हम।
यस मैम।
बोलिए।
मैम ने ये बताया कि जिस राशि की जो है डिग्री ज्यादा होती है वो होता है अमात्य कारक प्लैनेट।
अच्छा, आपके पास मेरा नंबर है ना?
सबसे ज्यादा डिग्री होती है अमत्य कारक की।
यस मैम।
पक्का चेक कर लो एक बार।
पक्का।
सबसे ज्यादा डिग्री किसकी होती है?
चेक कर लिया।
सबसे ज्यादा डिग्री आत्मकारक की। अमत
आत्मकारक है।
गलत, अमत्य कारक
आपने क्वेश्चन क्या पूछा था मैडम आपने?
मैम ने आपने
पूछा था।
हाँ
मैम आपने यही तो पूछा था।
क्या पूछा था?
आपने ये आप आप भी बताइए आपने क्या पूछा था, क्योंकि मैं तो आपके क्वेश्चन को केयरफुली सुन रही थी।
<laughs>
सही है, सही है, सही है। अच्छा, मतलब इन्होंने क्वेश्चन ही दूसरा समझ लिया।
हाँ,
<laughs> जो
यस।
क्वेश्चन आपने दूसरा समझ लिया मैडम।
हाँ, जो क्वेश्चन इन्होंने समझा उसका जवाब भी सही दे दिया, लेकिन मैंने ये क्वेश्चन नहीं पूछा था, मैंने अमत्य कारक पूछा था। मतलब फिफ्टी फिफ्टी पे सोल्यूशन हो सकता है।
पूछ।
चलो तो नेक्स्ट मैडम, नेक्स्ट फिर किसी और को ले ले।
दे दो सर आप एंजल भी
नहीं, इनको तो मैं दे ही रहा हूँ, लेकिन कोई राइट आंसर वाला तो दो ले हो ना मैडम। ठीक है,
तो आप ही ले लो एक और।
एक और भी ले लेते हैं जो राइट आंसर बता पाए। क्वेश्चन क्या था और उसका आंसर क्या था? तो
अमत्य कारक प्लेनेट क्या होता है?
हाँ, ये इसका आंसर देना है आप लोगों को। जय श्री सोनावाला जी।
Hello ma'am, Radhe Radhe.
Radhe Radhe.
अरे सब लोग बोल रहे हैं, मैंने तो मैम का इतना सारा क्लास किया है और ये यहाँ से मैंने बहुत सारा क्लास किया है। जब भी रात को भी पुरुषोत्तम सर को मैं कब कभी कभी तो परेशान कर लेती हूँ, कुछ भी पूछना है या फिर बोल देते सर आज लास्ट डे है, कल ये कर लूंगी, तो सर हर टाइम हमें ये प्लेटफॉर्म से बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला है। आप कोई भी क्लास मत छोड़ो, मैम का इतना अच्छा आता है क्लास तो। और मैम हर टाइम अपना ही मान के हर चीज में हमें प्रिडिक्शन अच्छे से दे देती है कि कुछ भी एडवाइस चाहिए तो दे देते हैं।
तो मैम सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू। और मैम जो आपने क्वेश्चन किया है आमत्य कारक, तो आमत्य कारक जो मतलब आपने बताया है सबसे पहले कि आत्मकारक ग्रह होता है वो सबसे ज्यादा डिग्री वाला होता है, उससे जो कम होता है उसको आमत्य कारक ग्रह बोलते हैं। और वो होता है धन देने के लिए, हम जो पैसे के लिए हमारे का, अ, कौन सा काम करना है ये सब के लिए हमें ये देखना बहुत जरूरी है। और ये आपने बहुत अच्छे से हमें समझाया, thank you ma'am.
Thank you.
जी जी धन्यवाद। आपको भी मिलता है मैडम एक प्रेस, वो मतलब पेंडेंट मिलता है, तो आप भी मेरे को एड्रेस डाल देना। चले मैडम,
बिल्कुल बिल्कुल, मेरी नेक्स्ट क्लास है।
चलिए 9 बजे हमारी क्लास है, आप सब लोग आए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। क्लास को ज्वाइन करने के लिए seven double six triple five nine five double six पे संपर्क कर सकते हैं, और जिन जिन का इनाम निकला है वो मेरे नंबर पे अपना एड्रेस भेज दें और मुझसे बात कर लें। Thank you very much. Same time, same ID, same password से हम कल मिलने वाले हैं एक नए टॉपिक के साथ। लिंक आपके साथ फिर भी शेयर कर दिया जाएगा। कल हम जो लिंक भेजेंगे उसमें हम यूट्यूब का लिंक भी लगा के भेजेंगे, ताकि आप यूट्यूब पेज भी जाइए और लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much. Radhe Radhe to all. Chitra madam बहुत नई जानकारी थी।
Radhe Radhe.
Thank you very much, session was wonderful. Thank you, stay blessed, keep learning. Thank you. Radhe Radhe, Radhe Radhe.
Radhe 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 Radhe.
Radhe Radhe. Radhe.